हमारी नेक्स्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है osmotic pressure. लेकिन osmotic pressure को पढ़ने से पहले हमें एक प्रोसेस पढ़ना होगा, osmosis, राइट। सिंपल osmosis होता क्या है? The process of movement of solvent particle from higher concentration to the lower concentration through the semi permeable membrane known as osmosis. यानी osmosis क्या है? osmosis इस डायग्राम से हम समझते हैं कि एक तरफ हमारे पास प्योर सॉल्वेंट है, ठीक है ना, यानी पानी भरा हुआ है, एज्यूम कर लीजिए, और एक तरफ हमारे पास सॉल्यूशन है, यानी पानी है प्लस उसके अंदर क्या है, शुगर ऐड है। तो एक तरफ तो सॉल्यूशन है और एक तरफ क्या है, प्योर सॉल्वेंट है, ठीक है। हमने क्या है, यहाँ पर एक पिस्टन लगा रखी है, ठीक है ना, यहाँ पर भी और इधर भी, ठीक है, और इनके बीच में इन दोनों को हमने प्योर सॉल्वेंट को और सॉल्यूशन को सेपरेट कर रखा है, एक दूसरे से अलग कर रखा है, किसके थ्रू? semppermeable membrane के थ्रू। आ रहा है। अब ये semppermeable membrane क्या है? एक प्रकार का फिल्टर पेपर है, एक प्रकार का फिल्टर है जो अपने अंदर से केवल सॉल्वेंट के पार्टिकल्स को तो जाने देता है, लेकिन सॉल्यूट के पार्टिकल्स को क्या है, वो प्रिवेंट करता है, रोक लेता है, ठीक है। मतलब क्या है, शुगर इधर से इधर नहीं जा सकती, लेकिन पानी इधर से इधर भी जा सकता है और पानी इधर से इधर भी आ सकता है। लेकिन क्या है, यदि हम प्रोसेस osmosis पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, तो वाटर जो होता है वो हमेशा ज़्यादा मात्रा से, यानी जो सॉल्वेंट होता है वो हमेशा हायर कंसंट्रेशन से किधर जाएगा, लोअर कंसंट्रेशन की तरफ, जब तक कि दोनों की तरफ का कंसंट्रेशन क्या ना हो जाए, बराबर ना हो जाए, राइट। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, osmosis बोलते हैं। यानी the process of flow of particle of pure solvent towards the solution side through semi permeable membrane, इसे क्या बोला जाता है, osmosis, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, यदि हम सीड को पुट करते हैं वाटर के अंदर तो वो फूल जाते हैं। जैसे कि क्या है, ग्रे हमारे पास क्या है, कोई भी सीड हो सकता है, जैसे मटर का, अ, मटर का सीड हो सकता है, चने का सीड हो सकता है, उसको आप पानी में डालिए, आफ्टर सम टाइम ये आप देखेंगे कि वो धीरे धीरे क्या है, स्वेल कर जाएगा। मतलब क्या है, उसके अंदर पानी कम था, बाहर पानी ज़्यादा है, तो पानी क्या करेगा, वाटर जो क्या करेगा, ज़्यादा कंसनट्रेशन के किसकी तरफ जाना स्टार्ट होगा, कम कंसनट्रेशन की तरफ, राइट। और उसका जो कवरिंग है वो किसका काम करेगी, semppermeable membrane का, ठीक है। ऐसे ही क्या होता है, रेजिन या किशमिश जो होती हैं वो स्वेल कर जाती हैं जब उनको पानी में रखा जाता है। जैसे कि किशमिश है और आपने पानी में रखा तो ये कैसी हो गई हैं, स्वेल कर गई हैं। किस फिनोमिना के थ्रू स्वेल कर गई हैं, osmosis के थ्रू, राइट। क्योंकि osmosis में क्या होता है, सॉल्वेंट के पार्टिकल हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जाते हैं through the semi permeable membrane. अब it is a membrane और filter through which only solvent particle pass but not solute particle. यानी ऐसी मेम्ब्रेन जिससे केवल सॉल्वेंट के पार्टिकल्स तो पास हो सकते हैं, लेकिन कभी भी उससे सॉल्यूट के पार्टिकल पास नहीं हो सकते हैं। जैसे कि पिग ब्लैडर, ठीक है ना, पिग ब्लैडर जो होता है वो एक semppermeable membrane की तरह वर्क करता है। एक पार्चमेंट पेपर होता है और एक सेलोफेन होता है, ये पॉलीमर होता है। क्या होता है, पॉलीमर। तो ये जो होते हैं ना सारे, ठीक है ना, ये सब क्या होते हैं, एक semppermeable membrane, यानी अपने अंदर से सॉल्वेंट को तो पास होने देते हैं लेकिन सॉल्यूट को क्या है ये रोक लेते हैं, राइट। हमने osmosis समझ लिया। osmosis को समझने के बाद हम समझेंगे osmotic pressure क्या होता है। अब osmotic pressure होता है the pressure that applied towards the solution side, मतलब प्रेशर किधर अप्लाई किया जाएगा, वो प्रेशर जो सॉल्यूशन की साइड तो अप्लाई किया जाता है। That just stop the flow of solvent towards the solution, जो क्या है सॉल्वेंट को सॉल्यूशन की तरफ आने से, यानी यहाँ से सॉल्वेंट इधर आता, इसे रोकने की कोशिश करेगा, अरे इसको रोक देगा, ठीक है ना, कोशिश नहीं करेगा, रोक देगा। उसे क्या बोलते हैं हम, उसे बोलते हैं हम osmotic pressure. मतलब इधर से सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, इधर सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन कम है, तो सॉल्वेंट के पार्टिकल इधर से किधर आ रहे हैं, इधर, यानी प्योर सॉल्वेंट से वो सॉल्यू-, सॉल्यूशन की तरफ आ रहे हैं, ठीक है। जब प्योर सॉल्वेंट से वो सॉल्यूशन की तरफ आ रहे हैं तो मैं इधर से प्रेशर अप्लाई करूँगा। वो इधर क्यों आ रहे हैं, क्योंकि इधर स्पेस होगा, आ रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर प्रेशर अप्लाई करूँगा। अब मैंने थोड़ा प्रेशर अप्लाई किया तो पहले मान लीजिए एक सेकंड में दस पार्टिकल आ रहे थे, मैंने थोड़ा प्रेशर अप्लाई किया, उनकी संख्या कितनी हो गई, एट हो गई, और अप्लाई किया तो फिर सिक्स हो गई, और अप्लाई किया तो फिर फोर हो गई, और अप्लाई किया तो फिर टू हो गई, और, और थोड़ा अप्लाई किया तो फिर बिल्कुल ही क्या है, सॉल्वेंट के पार्टिकल इधर से इधर आना स्टॉप हो गए, ठीक है। अब मैं इस प्रेशर को मेज़र कर लूँगा, इतना प्रेशर क्या है। अब मैंने देखा कि ये प्रेशर पाई होता है, पाई मतलब osmotic pressure. Osmotic pressure क्या हुआ, सॉल्यूशन की तरफ लगाया गया या सॉल्यूशन की साइड लगाया गया वो प्रेशर जो सॉल्वेंट को सॉल्यूशन की तरफ आने से रोक दे, या फिर क्या है जो osmosis प्रोसेस को रोक दे, उसे क्या बोलते हैं हम, उसे बोलते हैं हम osmotic pressure. Osmotic pressure को हम पाई से डिनोट करते हैं। अब जब osmotic pressure को आप मैथमेटिकली इसका एक्सप्रेशन निकालेंगे यानी फॉर्मूला निकालेंगे, तो उससे पहले आपको क्या है, एक बॉयल्स वांट ऑफ लॉ पढ़ना पड़ेगा। बॉयल्स वांट ऑफ लॉ क्या है कि जो प्रेशर होता है, जो ऑस्मो, जो osmotic pressure है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कंसंट्रेशन की। कंसंट्रेशन मतलब मोलैरिटी, मोल पर लीटर, ठीक है, कांस्टेंट टेम्परेचर पर। दूसरा है गैलुसैक वेंट ऑफ लॉ, उसमें जो प्रेशर होता है यानी osmotic pressure जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के। अब देखो पाई सी के भी प्रोपोर्शनल है और टी के भी, तो पाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा सी टी के। यहाँ से प्रोपोर्शनल का साइन लगाऊंगा, साइन को हटाने के लिए एक तो इक्वल का साइन लाऊंगा और एक लाऊंगा कांस्टेंट, और वो कांस्टेंट हो जाएगा मेरा आर। तो मेरा फॉर्मूला हो गया pi equal to C R T. यहाँ पे ध्यान रखना है C concentration of solute particle है और सी को मोलैरिटी बोलते हैं, और सी का जो फॉर्मूला होता है W two into thousand upon M two into V होता है। अब मैं सी के स्थान पर लिख दूंगा डब्ल्यू टू Into thousand upon M two into, क्योंकि वी मुझे लीटर में लेना होता है तो थाउजेंड को लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो W two into R into T upon M two into V. तो मेरा फाई का फॉर्मूला यानी osmotic pressure का फॉर्मूला हो जाएगा W two into R into T upon M two into V, right. ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है जो न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेगा। लेकिन जब ये आप ये फार्मूला अप्लाई करेंगे, <clears throat> एक तो वॉल्यूम आपको कभी भी क्या है एम एल में नहीं लेना, ठीक है, और टेम्परेचर कभी भी डिग्री सेल्सियस में नहीं लेना। यदि डिग्री सेल्सियस में ही देगा आपको, लेकिन आपको क्या चेंज करना है केल्विन में, और वॉल्यूम आपको जनरली एम एल में देगा तो चेंज करना है आपको लीटर में, ये ध्यान रखना। आर की वैल्यू यदि हमारा क्या है, आर की वैल्यू पास्कल में है तो ये रखनी है eight point three one four into ten की पावर थ्री, और बार में zero point zero eight three, और एटमॉस्फेयर में zero point zero eight two one, ये रखनी है हमको। बस इस फॉर्मूले में आपको यही ध्यान रखना है कि वॉल्यूम हमेशा लीटर में लेना है और टेम्परेचर हमेशा केल्विन में लेना है, क्योंकि जो आर की वैल्यू है ना वो लीटर और केल्विन उसमें वर्ड आ रहा है, ठीक है ना, इसलिए हमें लीटर और केल्विन में लेनी है। यहाँ से ये जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला इससे मोलर मास भी निकाला जा सकता है। इससे क्या निकाला जा सकता है, मोलर मास। मोलर मास कैसे निकाला जा सकता है कि एम टू को आप इधर ले जाइए और पाई को आप यहाँ पे ले जाइए, तो मोलर मास भी हम क्या है निकाल सकते हैं इससे। क्लियर हो गया। अब इसमें क्या है, कुछ और बातें हैं। ये जो हमारे पास osmotic pressure है ना, osmotic pressure जो है, osmotic pressure के फॉर्मूले से हम क्या निकाल सकते हैं, we can determine the molar mass of protein, polymer, other macromolecule, and it is very useful rather than, than other. मतलब क्या है, यदि मैं freezing depression in freezing point से भी मैं क्या निकाल सकता था, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट से भी मैं निकाल सकता था क्या, मोलर मास, या मैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट से भी निकाल सकता था, या आर एल वी पी से भी निकाल सकता हूँ। लेकिन प्रोटीन का, पॉलीमर्स का या बायोमोलिक्यूल्स का मोलर मास यदि निकालना हो तो सबसे अच्छा मेथड कौन सा होता है, osmotic pressure मेथड, जिसमें फार्मूला मैंने अभी बताया था आपको, ठीक है। उसका रीज़न क्या होता है, एक तो रीज़न ये होता है कि osmotic pressure जो है उसमें मोलैरिटी होती है, मोलैलिटी के स्थान पर। दूसरा, it is measure at room temperature, इसे आप रूम टेम्परेचर पे भी निकाल सकते हैं osmotic pressure को। और biomolecule are not stable at higher temperature, biomolecule are not stable at higher temperature, ठीक है। And they have poor solubility, उनकी सॉल्युबिलिटी कैसी होती है, पुअर। ये हमें हाई मैग्नीट्यूड भी देता है, ठीक है ना, इट गिव्स हाई मैग्नीट्यूड। यदि ज़्यादा वैल्यू, क्योंकि पॉलीमर्स का मोलर मास बहुत ज़्यादा होता है तो ज़्यादा मैग्नीट्यूड भी हम इससे निकाल सकते हैं। तो ये इसका क्या है, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि जो osmotic pressure मेथड होता है वो ज़्यादा अच्छा मेथड होता है क्या मोलर मास निकालने का पॉलीमर्स का as compare to other method. उसका कारण ये फोर रीजन आपको लिखने हैं, ठीक है।
अब सॉल्यूशन जो होते हैं, solution are distinguish three types. Solution को हम तीन तरीके से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है ना। osmotic pressure के बेस पर हम सॉल्यूशन को तीन तरीके से डिस्टिंग्विश मतलब अंदर डिफरेंस कर सकते हैं। तीन प्रकार के सॉल्यूशन होते हैं, आइसोटोनिक, हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक। isotonic solution एक hypotonic solution होता है और एक hypertonic solution होता है, ठीक है ना। सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं isotonic solution कि भाई isotonic solution क्या होता है। isotonic solution होता है if no movement of solvent particle takes place across the semi permeable membrane between the two solution. यदि दो सॉल्यूशन के बीच में वाटर ना तो अंदर जा रहा है ना ही अंदर का वाटर बाहर आ रहा है, तो ऐसे सॉल्यूशन को आप आइसोटोनिक बोलते हैं। आइसोटोनिक जो सॉल्यूशन होते हैं उनमें उनका osmotic pressure अंदर का और बाहर का सेम होता है, इसलिए क्या हो जाएगा, पाई वन बराबर पाई टू, तो सी वन आर टी बराबर C two R T, R T से आर टी, तो सी वन बराबर सी टू, यानी कंसनट्रेशन जो होती है सॉल्यूट की वो बराबर होती है, ठीक है ना। सॉल्यूट की कंसनट्रेशन बराबर है तो सॉल्वेंट की कंसनट्रेशन भी इक्वल होगी। ऐसे केस में क्या होगा, ना तो सॉल्वेंट अंदर से बाहर ना ही बाहर से अंदर आएगा, ठीक है। तो उसको बोलते हैं हम isotonic solution, मतलब जिसमें osmosis ना हो वो isotonic solution है, ठीक है ना। अब इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर, हमें ये ध्यान रखना है कि zero point nine percent weight by volume N A C L का जो सॉल्यूशन होता है, ठीक है ना, वो आइसोटोनिक होता है हमारी रेड ब्लड सेल्स के यानी आर बी सी के। So blood cell do not swell up, it is safe to inject intravenously. यदि हमारी बॉडी के अंदर क्या है zero point nine percent weight by volume solution N A C L का इंजेक्ट कर दिया जाए to complete the deficiency of electrolyte, ठीक है ना, बॉडी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट की कमी को पूरा करने के लिए जो ग्लूकोज बोलते हैं उसको, ठीक है, यदि वो हमारी बॉडी के अंदर इंजेक्ट कर दिया जाए तो हमारी सेल्स पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये हमारी सेल्स के आइसोटोनिक होता है। यदि इससे ज़्यादा कंसनट्रेशन का या इससे कम कंसनट्रेशन का यदि बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाता है तो उससे क्या है, या तो सेल स्वेल कर सकती है या सेल श्रिंक कर सकती है, लेकिन इतने परसेंट पे आइसोटोनिक होता है। तो क्वेश्चन ये भी आता है कि कितने परसेंट N A C L solution हमारे आर बी सी का आइसोटोनिक होता है, तो zero point nine percent weight. अब यदि हम क्या है प्लेस कर देते हैं किसी सेल को isotonic solution के अंदर, तो ना तो वो श्रिंक करेगी ना ही वो स्वेल करेगी। ऐसे केस में एक हमारा हो जाएगा isotonic solution. दूसरा सॉल्यूशन है हमारा hypotonic solution. क्वेश्चन आता है अभी hypotonic solution का मतलब क्या होता है। हाइपोटोनिक का मतलब है कम, हाइपो का मतलब होता है कम, आ गया नहीं, टॉनिक मतलब कंसंट्रेशन समझ लीजिए। तो यदि concentration of solvent particle is less inside the cell, यदि मैं सेल का एग्जाम्पल लेता हूँ, आ गया नहीं, समझना है इसको, यदि मैं सेल का एग्जाम्पल लेता हूँ तो सेल के अंदर तो मुझे कंसंट्रेशन सॉल्वेंट की पढ़नी पड़ेगी कि यदि सेल के अंदर क्या है सॉल्वेंट की अमाउंट कैसी है, कम है, ठीक है ना, हाइपो का मतलब कम, ठीक। तो सॉल्वेंट के अंदर यदि अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट उसके अंदर सेल के अंदर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट कम है तो बाहर सॉल्वेंट ज़्यादा है, ठीक है, तो बाहर का सॉल्वेंट अंदर जाएगा और सेल स्वेल करेगी। तो हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में क्या होता है, सेल हमेशा स्वेल करती है। ये तो एक सिंपल अंडरस्टैंडेबल वो है, ठीक है। लेकिन यदि मैं इसको समझूँ, concentration of N A C L is less than zero point nine percent weight by volume, ठीक है ना। इसके अंदर क्या है कि यदि हमारे पास ये सॉल्यूशन है, मान लीजिए ये सॉल्यूशन है और उसके अंदर क्या है, concentration zero point nine percent N A C L की कम है, इसका मतलब है सॉल्यूट ज़्यादा है, वो सॉल्वेंट ज़्यादा है, सॉल्वेंट ज़्यादा है तो जो सॉल्वेंट है वो बाहर से किधर जाएगा, अंदर की तरफ, और सेल हमारी क्या हो जाएगी, सेल हमारी फूल जाएगी। मतलब यदि हमारी बॉडी के अंदर zero point nine percent weight by volume N A C L की कंसनट्रेशन से कम कंसनट्रेशन वाल, वाला सॉल्यूशन इंजेक्ट करा जाएगा तो हमारी आर बी सी स्वेल करेंगे, क्योंकि बाहर क्या है, सॉल्यूशन के अंदर वाटर कंटेंट ज़्यादा है यानी सॉल्वेंट ज़्यादा है, तो बाहर का सॉल्वेंट अंदर एंटर करेगा और हमारी सेल स्वेल कर जाएगी। hypotonic solution में सेल स्वेल करती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आता है hypertonic solution. Hypertonic solution का मतलब है, अब इसको हम दो ही तरीके से समझेंगे, एक तो सेल का एग्जाम्पल लेके और एक एन ए सी एल का। हाइपर का मतलब हो गया ज़्यादा। अब जब सेल का एग्जाम्पल लेते हैं तो सॉल्यूट सॉल्वेंट को ज़्यादा मानते हैं और वो भी सेल के अंदर, यहाँ पर भी क्या है, सॉल्वेंट को ज़्यादा माना था लेकिन सेल के सेल के इसमें बाहर माना था, ठीक है ना। सेल के अंदर सॉल्वेंट को कम माना है और इसके अंदर सेल के अंदर सॉल्वेंट को ज़्यादा मानेंगे। हाइपो मतलब ज़्यादा, ठीक है ना। तो जब सेल के अंदर सॉल्वेंट की अमाउंट ज़्यादा होगी, मतलब वाटर सेल के अंदर ज़्यादा है बाहर कम है, तो सेल जैसे रखोगे इसके अंदर तो सेल श्रिंक कर जाएगी, यानी उसका पानी बाहर आ जाएगा। क्योंकि क्या है, osmosis कैसे होता है, ज़्यादा से कम की तरफ होता है, ज़्यादा सॉल्वेंट से कम की तरफ, ठीक है ना। तो if the concentration of solvent particle is more inside the cell then solvent particle flow out the cell and cell get shrink. ऐसे केस में hypotonic solution में सेल श्रिंक कर जाएगी। अब एन ए सी एल का एग्जाम्पल लेते हैं कि यदि मेरी कंसंट्रेशन 0.9% से ज़्यादा है, या मान लो यहाँ पे कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है एन ए सी एल की 0.9% से, इसका मतलब क्या है, अंदर उसकी कंसंट्रेशन कम है तो यहाँ पे पानी कम है यानी सॉल्वेंट कम है, यहाँ पे सॉल्वेंट अंदर ज़्यादा है तो अंदर का सॉल्वेंट बाहर आएगा, जब अंदर का सॉल्वेंट बाहर आएगा तो सेल श्रिंक कर जाएगी। इसको बोलते हैं हम hypertonic solution. Hypertonic solution में सेल श्रिंक करती है, hypotonic solution में सेल स्वेल करती है और isotonic solution में सेल के साइज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। हमारा नेक्स्ट है इम्पोर्टेंस ऑफ osmosis. अब osmosis का क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है भाई, कुछ ना कुछ तो हमारे क्या है डेली लाइफ में इसका कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस तो होगा ही, ठीक है, कुछ ना कुछ तो इसका क्या है हमारे लिए फ़ायदा नुकसान कुछ है। अब क्या है देखिए कि raw mango shrink into pickle when placed in concentrated common salt solution due to osmosis. मतलब जो कच्चे मैंगोज होते हैं, ठीक है, वो श्रिंक हो जाते हैं और कन्वर्ट हो जाते हैं पिकल के अंदर, यानी अचार बना लेते हैं या अचार में कन्वर्ट हो जाते हैं जब उनको बहुत ही गाढ़े नमक के सॉल्यूशन के अंदर डाला जाएगा। क्यों? क्योंकि बाहर हो गया कंसंट्रो, बाहर हो गया सॉल्यूशन हमारा हाइपरटोनिक, ठीक है, तो अंदर सेल का पानी बाहर आएगा, जिससे कि क्या है, हमारा जो रॉ मैंगोज़ हैं वो श्रिंक हो जाएंगे, ठीक है, और वो कन्वर्ट हो जाएंगे पिकल में। पहला एग्जाम्पल। दूसरा, इसलिए क्या है, जब अचार बनाया जाता है तो मैंगो में क्या डाल दिया जाता है, एन ए सी एल को ज़्यादा मात्रा में ऐड कर देते हैं। Wilted flower revive when placed in fresh water due to osmosis, ठीक है ना। जो क्या होता है, विल्टेड फ्लावर्स होते हैं वो रिव्यू हो जाते हैं। रिव्यू मतलब क्या हो जाता है, मतलब पहले जैसे ही हो जाते हैं। मतलब क्या है, जो मुरझाए हुए फूल हैं वो पहले जैसे हो जाते हैं जब उनको बहुत साफ पानी के अंदर रख देते हैं, क्योंकि जब साफ पानी के अंदर रखोगे तो बाहर से पानी अंदर जाएगा और वो सेल फिर से, ठीक है, स्वेल कर जाएगी और हमारे जो फूल हैं वो खिल जाएंगे, राइट। तीसरा, preservation of meat by adding salt and sugar solution to preserve food due to osmosis, ठीक है ना। यानी यदि क्या है, मीट को प्रिजर्व करने के लिए उसमें सॉल्ट ऐड कर देते हैं और फ्रूट्स को, फ्रूट्स को प्रिजर्व करने के लिए उसमें शुगर, ज़्यादा मात्रा में शुगर ऐड कर देते हैं। जैसे मुरब्बा होता है उसमें बहुत ज़्यादा शुगर होती है, क्यों? क्योंकि ज़्यादा शुगर ऐड करोगे तो सॉल्यूशन कैसा बन जाएगा, हाइपरटोनिक। और hypotonic solution में क्या है, जब कोई बैक्टीरिया फंगस अंदर जाएगा तो उसकी सेल श्रिंक कर जाएगी और उसकी बायोकेमिकल पाथवे ब्लॉक हो जाएगा और एटलीस्ट क्या है, वो वर्क नहीं कर पाएगा और ग्रोथ नहीं कर पाएगा, ठीक है। इसका रीज़न भी लिखा हुआ है कि जब बैक्टीरिया और फंगस एंटर करते हैं मीट और फ्रूट के अंदर तो सेल ऑफ सेल जो होती है बैक्टीरिया की वो श्रिंक कर जाती है due to osmosis and it will die, और वो मर जाता है, ठीक। एक होता है इडीमा और पफीनेस, इडीमा और पफीनेस, ठीक है। इडीमा और पफीनेस क्या होता है कि हमारी बॉडी जो होती है, हमारी बॉडी एज्यूम कर लीजिए, ये हमारे पास क्या है, बॉडी है और बॉडी की ये सेल्स हैं। अब बॉडी की सेल्स जो हैं अरेंज है बिल्कुल लाइक that, जैसे सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं, तो उनके बीच में जो स्पेस होता है उसे इंटरसेलुलर स्पेस बोलते हैं, ठीक है ना। अब क्या होता है कि the condition in which the concentration of salt solution increase in intercellular space. कभी कभी क्या है, यदि कोई पर्सन ज़्यादा सॉल्ट इंटेक कर लेता है तो इंटरसेलुलर स्पेस में उस सॉल्ट की अमाउंट बढ़ जाती है, आ रहा है, जिससे क्या होगा, जो सेल का वाटर है वो बाहर की तरफ जो उस इंटरसेलुलर स्पेस के अंदर फ्लो हो जाएगा, यानी सेल से बाहर आ जाएगा। जब सेल से बाहर आ जाएगा तो बॉडी स्वेल कर जाएगी, osmosis के कारण बॉडी स्वेल हो जाएगी, और इसी स्वेलिंग को बोलते हैं हम इडीमा या पफीनेस। मतलब क्या है, ज़्यादा सॉल्ट यदि हम बॉडी में इंटेक कर ले तो हमारी बॉडी पार्ट्स स्वेल कर जाते हैं। कारण क्या है, कारण यही है कि उसके अंदर क्या है, सॉल्यूशन बन जाता है हाइपरटोनिक, और hypotonic solution में सेल हो जाती है श्रिंक, राइट। और जब श्रिंक हो जाएगी तो बाहर आ जाएगा वाटर इंटरसेलुलर स्पेस में, तो इंटरसेलुलर स्पेस में आने के कारण क्या है, स्किन स्वेल हो जाएगी, राइट। इसमें टॉपिक है हमारा reverse osmosis. क्वेश्चन आता है व्हाट इज reverse osmosis, ठीक है। तो reverse osmosis उसको इन शॉर्ट हम आर ओ बोल देते हैं। जब क्या होगा कि हम प्रेशर लगाएंगे कहाँ पर, सॉल्यूशन की साइड, और ग्रेटर देन osmotic pressure. यदि हमने सॉल्यूशन की साइड osmotic pressure जितना लगाया तो सॉल्वेंट के पार्टिकल इधर से इधर आना रुक गए, और, और ज़्यादा लगा दिया तो इधर के सॉल्वेंट के पार्टिकल इधर जाना स्टार्ट कर देंगे। यानी osmosis हो तो होना चाहिए इधर से इधर, लेकिन हमने क्या है उल्टा कर दिया, इसी को बोलते हैं reverse osmosis. मन-, मतलब when pressure more than osmotic pressure applied on the solution side, the solvent particle from the solution side move towards the pure solvent and the osmosis phenomena become reverse, it is called reverse osmosis. मतलब क्या है, मतलब यही है कि reverse osmosis में क्या है, सॉल्यूशन की साइड क्या है पाई से ज़्यादा प्रेशर लगाया जाता है, जिससे सॉल्वेंट के पार्टिकल क्या है semppermeable membrane से होते हुए किधर चले जाते हैं, प्योर सॉल्वेंट की तरफ, और हमें क्या है प्योर वाटर मिल जाता है। ठीक है, अब ये reverse osmosis करते क्यों हैं, reverse osmosis का इंपॉर्टेंस क्या है, तो importance of reverse osmosis है कि reverse osmosis हेल्प्स करता है, किस में हेल्प करता है, तो remove the impurity from the water, water से इम्प्योरिटी को हटाने में हेल्प करता है। यदि वाटर के अंदर कोई इम्प्योरिटी ऐड हो गई है तो वो यहाँ से reverse osmosis के द्वारा हम उसे हटा सकते हैं। ठीक है, और दूसरा it helps to desalination of water, यानी समुद्र के पानी से क्या है नमक अलग करने से, यानी उसको पीने योग्य बनाने के लिए क्या है उसे बोलते हैं डीसैलाइनेशन, उसमें से, अ, अ, सॉल्ट को अलग करना उसे बोलते हैं। तो, अ, means removal of salt from sea water due to which it become suitable for drinking. मतलब क्या है, डीसैलाइनेशन भी किया जाता है osmosis से, reverse osmosis से, और इम्प्योरिटी भी हटाई जाती है, राइट। तो इसको बोलते हैं हम आरओ, और ये इसका क्या है, दो इंपॉर्टेंस है। यहाँ पर हम क्या है एक एग्जाम्पल भी सॉल्व कर लेते हैं, अ, जो कि रिलेटेड है किससे, osmotic pressure से। अब osmotic pressure आपको इस, अ, इसमें कह रखा है कि 200 सेंटीमीटर क्यूब या फिर 200 एम एल, क्योंकि एक सेंटीमीटर क्यूब होता है एक एम एल के बराबर, of an aqueous solution of a protein contain इतने ग्राम ऑफ द प्रोटीन, मतलब प्रोटीन का मास है, ठीक है ना। The osmotic pressure of such solution as 300 kelvin is found to be this. Calculate the molar mass of protein. Molar mass calculate करना है। पाई दे रखा है, डब्ल्यू टू दे रखा है, एम टू दे रखा है, वी दे रखा है, टी दे रखा है, आर हम क्योंकि बार में दे रखा है प्रेशर तो 0.083 रख देंगे। अब यहाँ से क्या है, पाई का फॉर्मूला मेरा ये होता है, तो इसे एम टू की टर्म में ले आएंगे, एम टू को यहाँ पर, पाई को यहाँ पर, वैल्यू पुट कर देंगे सारा, तो मेरा आ जाएगा 61022 ग्राम पर मोल। तो this is the question related to osmotic pressure. Okay.